हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे इंडिया वर्सेस श्रीलंका का बीच जो ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा। ये मुकाबला खेला जाएगा तैंतीसवां, बत्तीसवां मुकाबला हो चुका है। ये तैंतीसवां मुकाबला खेला जाएगा जो है इंडिया और श्रीलंका। इंडिया और श्रीलंका जब आपस में भिड़ेगा तो कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाले हैं, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, और यहाँ पर कौन सा बैट्समैन को अच्छे स्कोर है और कौन सा बैट्समैन फ्लॉप्स होता है, और श्रीलंका का किस बैट्समैन को रखना चाहिए और इंडिया का किस बैट्समैन को रखना चाहिए, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। बी डॉट बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। यहाँ पर देखिए रोहित शर्मा, रोहित शर्मा का रिकॉर्ड रिसेंट के फॉर्म काफ़ी अच्छी चल रहा है, लेकिन श्रीलंका का अगेंस्ट खास परफॉर्म नहीं कर रहा है। हालांकि बैटिंग पिच है तो रोहित शर्मा को आप अपने टीम में सेफ के लिए, सेफ्टी के लिए रखना ही पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। यहाँ पर कोडेज मिश्रा ठीक ठाक प्रदर्शन नहीं है, लेकिन रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है। हेड टू हेड रिकॉर्ड ऐसे में का किसी का नहीं है, फिर भी तो सिक्योरिटी के लिए आपको अपने टीम में रखना हुआ। इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ पिच रिपोर्ट। यहाँ पिच रिपोर्ट जो है बैटिंग पिच है। यहाँ पर गुड पर पेसर को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है। यहाँ पर एवरेज स्कोर दो सौ उनतीस बन सकता है। वेन्यू वानखेड़े स्टेडियम जो है मुंबई में खेला जाएगा। यहाँ पर हाई स्कोर ढाई सौ से तीन सौ के बीच बनेगा, लो स्कोर दो सौ के बीच बनेगा, और सबसे हाई स्कोर की बात करें तो चार सौ अड़तीस इस ग्राउंड पर बन चुका है। रिसेंट के फॉर्म के अनुसार इंडिया काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन श्रीलंका भी कमज़ोर टीम नहीं है, ये बात भी ध्यान देना होगा, क्योंकि आपको ग्रैंड लीग कमज़ोर ही टीम वाले बंदा जो होता है वही जिताता है। तो अपने टीम में कौन सा प्लेयर को रखना चाहिए और कौन सा प्लेयर को ड्रॉप करना चाहिए, सारा डिटेल्स मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए विकेट कीपर सेक्शन से तीन विकेट कीपर अभी मिल रहा है। एक में काडा मिश्रा जो कि बैट्समैन काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन इंडिया के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड काफ़ी फीका है। ध्यान से सुनिए, यहाँ पर रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छे नहीं है। सिलेक्शन परसेंट हाई हो गया और सिलेक्शन परसेंट हाई हुआ तो इसे अपनी टीम में रख सकते हैं, अन्यथा ड्रॉप कर सकते हैं। हालांकि बैट्समैन काफ़ी अच्छे हैं तो अपनी टीम में शामिल कीजिएगा तो चांस हो सकता है अच्छे स्कोर करें। के राहुल के राहुल थोड़ा नीचे उतरेगा, लेकिन ठीक ठाक प्रदर्शन कर लेता है। एक तरह से रीढ़ का हड्डी है के राहुल इंडिया टीम का। जब कोई प्लेयर नहीं चलता है तो के राहुल अब इंडिया को बैलेंस बनाता है। इंडिया टीम को बैलेंस रखने के लिए के राहुल आपके टीम में ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं एस मैच का, जो कि ये के और एस मैच इन दोनों का रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है, लेकिन लेकिन हेड टू हेड रिकॉर्ड ठीक ठाक नहीं है। ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद मैं अपनी टीम बनाऊंगा। यहाँ पर बैट्समैन में आइए, बैट्समैन में रोहित शर्मा का रिसेंट का फॉर्म काफ़ी ज़बरदस्त है, लेकिन श्रीलंका का अगेंस्ट भी काफ़ी ज़बरदस्त है। विराट कोहली का श्रीलंका का अगेंस्ट ठीक ठाक है। उसके बाद शुभमन गिल के श्रीलंका का अगेंस्ट ठीक ठाक नहीं है, लेकिन रिसेंट के फॉर्म ठीक ठाक है। पादुम निकलसन इंडिया का अगेंस्ट एक मैच में अच्छा स्कोर किया है, दो मैच खेला है, एक में अच्छा स्कोर किया है हेड टू हेड रिसेंट के मैच में, एक में नहीं, लेकिन बैट्समैन काफ़ी शानदार है। यहाँ पर विराट कोहली और शुभमन गिल, पादुम निकलसन ठीक ठाक रहेगा। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट जो है एस एल का रिकॉर्ड ठीक ठाक है ग्राउंड पर, एस एल का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन मुझे लगता नहीं है कि इंडिया का उतना विकेट गिर जाएगा, इसीलिए सूर्य कुमार यादव खेलेगा। डर्म कार्ड का रिक्सी प्लेयर रिकॉर्ड ठीक ठाक है, चांस मिलेगा बैटिंग का तो कर सकते हैं, नहीं मिलेगा तो नहीं कर सकते हैं। इम्पोर्टेंट जो जिसका रिकॉर्ड अच्छे हैं उसे मैं बता दिया हूँ। धनुषगन का रिकॉर्ड खास अच्छे नहीं है। यहाँ पर चलिए आपको बता देते हैं इम्पोर्टेंट प्लेयर के बारे में और अपने टीम में किसे रखना है ये भी बताएंगे। यहाँ पर रविंद्र जडेजा और मैथ्यू वेड, यहाँ पर मैथ्यू वेड ठीक ठाक रहेगा, श्रीलंका का अगेंस्ट अच्छे खासे प्लेयर है। रविंद्र जडेजा ठीक ठाक प्लेयर रहने वाला है कि नहीं, क्योंकि रविंद्र जडेजा ठीक ठाक प्लेयर कैसे रहेगा ये जानने के लिए आपको मैं पहले बता देता हूँ। यहाँ पर कुल मिलाकर इस ग्राउंड पर 25 मुकाबले खेले गए हैं। 25 मुकाबले में से पेसर 218 विकेट, स्पिनर 118 विकेट निकाला है। इस तरह से आधा आधी स्पिनर को भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन वैसा स्पिनर को सपोर्ट मिलता है जिसका बॉलिंग में टर्न हो। जैसे कुलदीप यादव के बॉलिंग में टर्न हो रहा है, वैसा कुलदीप यादव को विकेट मिलने का चांस हो सकता है। यहाँ पर बात कर लेते हैं, अब यहाँ पर कोई नहीं खेलेगा। अगर आर अश्विन खेलेगा तो अपने टीम में रिक्सी टीम में ट्राई कीजिएगा, अन्यथा नहीं।
अब यहाँ पर बात कर लेते हैं बॉलर सेक्शन में। बॉलर सेक्शन में जसप्रीत बुमराह रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे हैं, ठीक ठाक प्रदर्शन कर रहा है। मोहम्मद शमी का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, लेकिन श्रीलंका का अगेंस्ट का परफॉर्म नहीं करता है। यहाँ पर श्रीलंका के अगेंस्ट मात्र खेला है छः पाँच मैच, पाँच मैच में से छः विकेट निकाला है, एक एक विकेट मिल जाता है। ध्यान से सुनिए, हर कोई आप श्रीलंका मोहम्मद शमी को कैप्टन और वाइस कैप्टन देंगे। मैं सजेस्ट करूंगा बुमराह को आप दे सकते हैं। और यहाँ पर देखिए कुलदीप यादव जन्म कार्ड प्लेयर के रूप में रहेगा, अच्छे से खासे स्पिनर है। मोहम्मद सिराज, भाई मोहम्मद सिराज छः मैच में सोलह विकेट निकाला है श्रीलंका के अगेंस्ट। मोहम्मद सिराज अच्छे खासे पिक रहने वाला है, कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए ठीक ठाक। कुशल राजा ठीक ठाक प्रदर्शन करेगा। डोमेस्टिक एक मैच खेला है, एक विकेट निकाला है, अच्छे खासे बॉलर है, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद इनसे लगा सकते हैं। आप देखिए ये सब का रिकॉर्ड मैं आपको बता दिया हूँ, तो आप अपने टीम में किसे रखें किसे नहीं। देखिए क्यों रखे, किस रीजन से रखे, ये भी बताएंगे। यहाँ पर देखिए अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो के राहुल को ट्राई कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इंडिया जब पहले बैटिंग करेगा के राहुल का बैटिंग रन बनने का चांस, विकेट बैटिंग करने का चांस आ सकता है, क्योंकि के राहुल का रिकॉर्ड ठीक ठाक है। और यहाँ पर देखिए रीढ़ का हड्डी है, तो विकेट कीपर सेक्शन में कैडर मिश्रा, के राहुल, एस शमी में से किसी एक को ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इन दोनों को ड्रॉप कर दूंगा क्योंकि सिलेक्शन परसेंट है। के राहुल को लगता नहीं है मौका मिलेगा, क्योंकि अभी रिसेंट के फॉर्म में इंडिया का फील्डिंग और इंडिया का बैटिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर बैट्समैन में आइए, बैट्समैन में रोहित शर्मा और विराट कोहली को लूँगा। अब रोहित शर्मा विराट कोहली को लेने के बाद आ जाइए शुभमन गिल। क्या शुभमन गिल को अपनी टीम में रखना चाहिए या नहीं? देखिए शुभमन गिल बैट्समैन की दृष्टि से काफ़ी अच्छी है, हो सकता है अच्छे फॉर्म कर सकता है, कभी नहीं भी करेगा। इस कंडीशन में चाहे तो शुभमन गिल को ड्रॉप कर सकते हैं। अभी मैं पादम निकलसन को अपनी टीम में जरूर ट्राई करूंगा। चार बैट्समैन को लिया हूं, दो विकेट कीपर, एक विकेट कीपर को। अब यहाँ पर रविंद्र जडेजा का सिलेक्शन परसेंट हाई है और अच्छे खासे बॉलर है, तो एम एथन को लूँगा। रविंद्र जडेजा को सिलेक्शन परसेंट हाई कारण मैं उसे ड्रॉप करके जा रहा हूँ। अब यहाँ पर बॉलर सेक्शन में आइए, बॉलर सेक्शन में जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी को ले सकते हैं, लेकिन मोहम्मद शमी को आप लीजिएगा कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी नहीं दीजिएगा। क्यों नहीं दीजिएगा इसका रीज़न भी बताएंगे। यहाँ पर कुलदीप यादव ठीक ठाक प्रदर्शन रहेगा। आज मोहम्मद सिराज और के राजत ठीक ठाक रहेगा। यहाँ पर सात चार का मैंने कॉम्बिनेशन बनाया हूँ, सात चार का कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। अगर आप चाहें तो एक जो है बेस्ट बॉलर जो है एक्स्ट्रा ले सकते हैं, वो है श्रीलंका का, लेकिन इंडिया भी स्ट्रॉन्ग है, कम स्ट्रॉन्ग नहीं है। हाई स्कोर बनने वाला है, फिर भी मैं श्रीलंका पाँच बॉलर के साथ जाऊंगा। हाई स्कोर बनने के बावजूद भी मैं पाँच बॉलर के साथ जाऊंगा, क्योंकि मुझे बॉलर पर काबिलियत पर विश्वास है। अब नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद अब यहाँ पर आइए कैप्टन और वाइस कैप्टन। यहाँ पर देखिए, अगर आप कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी देना चाहते हैं तो सिराज के कैप्टन और वाइस कैप्टन रिक्सी होगा, ठीक ठाक होगा। आप वाइस कैप्टन सिराज को दे सकते हैं, अच्छे खासे रिकॉर्ड निकाला, छः मैच में सोलह विकेट निकाला है श्रीलंका का अगेंस्ट। रोहित शर्मा को कैप्टन दे सकते हैं, क्योंकि रोहित शर्मा रिसेंट के फॉर्म भी ठीक है, अच्छे खासे स्कोर करने का उम्मीद कर सकते हैं। या विराट कोहली को, जब इंडिया पहले बैटिंग करेगा तो रोहित शर्मा को कैप्टन दीजिएगा और इन वाइस कैप्टन विराट कोहली को पहले स्कोर बन सकता है। अगर जब इंडिया पहले बॉलिंग करेगा, जब इंडिया पहले बॉलिंग करेगा तो मोहम्मद सिराज को कैप्टन दीजिएगा, मोहम्मद सिराज को कैप्टन दीजिएगा और वाइस कैप्टन के रूप में जसप्रीत बुमराह को आप दे सकते हैं, अच्छे खासे रहेगा। अगर आप इन दोनों को नहीं देना चाहते हैं तो इन दोनों को नहीं देना चाहते हैं तो रोहित शर्मा हर कोई देना चाहेगा कैप्टनसी। अगर रोहित शर्मा फ्लॉप्स हो गया तो आपको टीम फ्लॉप्स हो जाएगा, और कैप चल गया तो आपको अच्छे खासे पॉइंट देकर जाएगा। यहाँ पर मैं कैप्टन दिया हूँ जो इम्पोर्टेंट रहेगा। यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन मैं कुछ अलग यूनिक करने वाले हूँ। कैप्टन के रूप में मुझे आज जो है मोहम्मद सिराज रहेगा, जसप्रीत बुमराह वाइस कैप्टन के रूप में रहेगा। सेव टीम करता हूँ। सेव टीम करने के बाद देखिए मेरा टीम का परव्यू किस तरह से रहेगा। देखिए यहाँ पर पिच जो है बैटिंग का सपोर्ट करता है, मैं बॉलिंग का फेवर में टीम बनाया हूँ, क्योंकि ये मेरा जो ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम होता है। आप ग्रैंड लीग का सेफ टीम बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, लेकिन मैं ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बनाता हूँ। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।